हेलो फ्रेंद्स, वेलकम बैक टो आउर चनल, स्मार्टेरस क्लब. दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, इस चैनल के माद्दिम से हम निफ्टी और बैंक निफ्टी का डेली अनालिसिस करते हैं. यह एनालिसिस करने के लिए हम यह उस करते हैं टेकनिकल एनालिसिस का, और साथ में रीड करते हूं, option channel को. दोस्तों यह एनालिसिस करने के साथ में ही, next trading session के लिए जो भी labels possible होते हैं, इस labels के बारे में हम discuss करते हैं, उसे note-down करते हैं, ताकि next trading session में जब भी Nifty और Bank Nifty में आप कोई position बनाएं तो उस position में यह आपकी help कर सके। साथ में हम बात करते हैं हमारे intraday stock के बारे में. दोस्तो इस channel के उपर में आपको technical analysis और trading technique से related videos मिलते रहेंगे. हम कुशिश करते हैं कि यह videos आप तक रोज रात को 9 बजे के पहले पहुच जाए. तो दोस्तो अगर आपने इस channel को अभी तक subscribe नहीं किया है तो आपसे request करेंगे इस channel को subscribe कर लिजिए और साथ में bell icon को भी प्रेस कर लिजिए ताकि आपको latest updates मिलते रहें. तो दोस्तो शुरुवात करते हैं हमारा आज का वीडियो जो है nifty 50, bank nifty और हमारे intraday stock के बारे में. So friends, let's start talking about India Wix first. Let's discuss about it. India Wix कुछ दिनों से हम लोग बात कर रहे था, around 10.5 के आसवास में पहुचा था. अगर आपने हमारा वीडियो कुछ वीडियो देखे होंगे तो उसमें हम इंडिया Wix के मारे में continuously एक ही बात बोल रहे हैं. In case अगर इंडिया Wix उपर जाना चालू होता है तो market गिरेगा. We can see a sharp move 1.21 point का move और 12.70 पे आज हमें देखने का मिल रहा है. Nifty 50 भी गिरा है, bank Nifty भी गिरा है. So Nifty 50 minus 55 points गिरा हुआ है उसके मकामले bank Nifty में ज्यादा गिरावट आई है which is 374.60. So Nifty 50 started around 12,261. It made low of 12,191, high of 12,265 and closed yesterday it was 12,282. Swing कितना दिया दिन बर में? So Swing was 74 points का. And अगर हम Nifty bank के बारे में बात करें तो Nifty bank ने 32,327 के आसवास में opening की है. It made low of 31,960, high of 32,329 and closed जुकल का था which is 32,443 और आमने closing दी 32,069 की. Swing दिन भर में देखने को मिला 370 points. So अगर आप simply हम देखने की कोशिश करें आज हुआ क्या मार्केट के अंदर में? So we know it very well. आज का जो भी trading हुआ है, पूरा का पूरा trading was news-based trading. क्या news था? Definitely US का इरान के उपर में जो attack हुआ. Not exactly attack, इस attack नहीं बूल सकते, लिकिन drone से जो attack किया वहाँ पर उसके उपर में market morning से ही गिरना चालू किया, उसके उपर में reaction दिखाना चालू किया. तो US का और इरान का अगर जगड़ा हो रहा है तो इंडिया को क्यूज के अंदर में फरक होना चाहिए, इसके वारे में था बात कर लेते हैं दोस्तों. Talking about Iran and US, अगर मैं बात करो इन दोनों कंट्री से इंडिया को बहुत ही अच्छा relationship है. अगर इसके अगर इरान के साथ में कुछ करने जाएंगे तो US उस sanction लगाता जैसे आपको मा याद होगा कुछ महीने पहले oil के उपर में sanction लगाए गया था इरान के उपर में, सो हमें भी उसका फरक पड़ा था. अब इसमें हमारा exactly financial कहा problem आ रहा है, जो हमारे पास में पैसे आते हैं, जो हमारे पास में currency आती है, फॉरेंसे रिजर्व में, वो 70 billion dollar के आसवास में आती है, जिसमें गल्फ countries के अंदर में लगबग 40 billion dollars आते हैं, यानि 50% से ज्यादा पैसा हमारा गल्फ countries से आता है, गल्फ समय तक चलेगा और लंबे समय तक चलेगा तो इसका फरक अगर दिश्टे से देखें, अगर economical view देखें तो definitely हमारे उपर भी पढ़ने वाला है, so exactly हुआ यह कि Nifty 50, Bank Nifty ने इस चीज को समझा और इसकी वज़े से आज वहाँ पर गिरावट देखने को बिले ही हुई है, but ए Bank Nifty का आपको चार्ट दिखाऊंगो, वहाँ पर मैं explain करूँगा, बात कर लेते हैं, Indigo के बारे में, जो Indigo हमने लास्ट वीक लिया हुआ था, Idley I don't prefer to keep options for more than 3 days, but this time थोड़ा सा breakout का wait हो रहा था, so because of that Indigo मैंने आस तक रखा हुथा, आज मैंने से square off किया, हमने दोस्तों target जब आप लास्ट वीडियो देखेंगे तो आपको समझ में आएगा, आपने target बताया था, 1390 के आसवास का target इसमें मिल सकता है, आज Indigo went up till 1382 और जो इसके अंदर में profit था, क्योंकि 1400 का call मैं ने buy करके रखा हुआ, sorry 1360 का call buy करके रखा था, so definitely मैं दोस्तों प्रॉफिट बुक कर लिया हुआ है, और मैं जो loss हुआ है, that is in the bank nifty 32,500 CE के अंदर में, बात कर लेते हैं, हम nifty और bank nifty के future के बारे में, so nifty और bank nifty basically अगर बात करें दोस्तो, तो nifty future जो है, आज उसके अंदर में short build-up नजर आया है, short build-up definitely you can see prices negative थे, लेकिन इस short build-up भी ज्यादा difference से नहीं है, बहुत ही कम margin से दिख रहा है, which is open interest के अंदर में सिफ 2% का जाफा दिख रहा है, because of that is short build-up बहुत जादा importance नहीं दिखा रहा है, इवन bank nifty में भी short build-up है, लेकिन bank nifty के अंदर में open interest लगबाग लगबाग 5% change होते हुए नजर आ रहा है, so definitely it will have some kind of impact in coming days, FII and DII के बाले में बात करें दोस्तों तो FII have purchased 1263 करोण रूपीस का business आज के दिन में किया हुआ है, and DII ने 1029 करोण की बिक्वाली की हुई है, against जो कल के दिन में खरीदारी थी अधे परचसर रूपीस आज के दिन में उरोंने बिक्वाली की है, and FII कल भी खरीदारी की थी आज भी FII ने खरीदारी की हुई है, let's start talking about nifty now, so as we discussed nifty started well but from उस point से problem create हुआ है, and उस point से जो news था उस news के वैसे nifty नीच आया है, nifty ने इस बीच में जो अपना label तोड़ा है that label was 12,250, यह 12,259 के असवास में opening हुई थी, वहां से 12,250 तोड़के nifty नीच आया हुआ हुआ है, बढ़िया चीज यह है कि आप देखे, जो भी हमने support की line पहले से draw करके रखे थी, उसके आसवास में आकर support लिया, and then last में 12,196, 12,200 भी तोड़ा nifty में है, लेकिन 12,196 से support लेते हुए, nifty उपर गया हुआ है, and closing आपे दी है, closing दी है 12,226 के पास में, good thing is that कि इतना बड़ा जटका लगने के बाद में भी हमने 12,200 भचा लिया हुगा, फिलाल कर दाएं पे, अब मंडे के दिन में बहुत important role play होगा, देखना यह है कि 12,200 किस तरह से बचता है, यहां से support लेके हैं वह पस 12,300 की दरब चलते हैं, अगर हम देखें तो daily chart पे जो कल का low था, उस low को हमने थोड़ा सा तोड़ा है, marginally उस low को हमने तोड़ा है, वहां से support लेके हम उपर गए हैं, एक तीस में बहुत ही clarity से दिख रहे हैं दोस्तो, 12,200 आपके लिए अच्छा support का काम कर रहा है फिलाल करा है, 12,200 बढ़िया support का काम कर रहा है, उसके आसपास में आते हैं, buying दिखनी चालू हो जाती है, and same thing bank Nifty के साथ में भी हो रहा है, so फिलाल 12,200 को जब तक हम सम्माल के रखते हैं, till that time we will be bullish, जब से ही हमने 12,200 हम तोड़ेंगे, we will turn bearish, and in that case definitely labels to watch for is 12,185, and 12,161 पर बहुत बहतरीन support है, अगर यहां पर support नहीं मिला तो 12,127 नहीं तो फिसीदा, 12,100 के आसपास में आपको support मिलता हुआ नजर आएगा, इसे confirm कर लेते हैं option chain के उपर में भी, so option chain अगर हम दोस्तों देखेंगे, then option chain के उपर में we can see, 12,300 के उपर में highest open interest we can see, which is 22 lakh का, second highest open interest is 12 lakh, see the 22 lakh से 12 lakh का second highest open interest देखने को मिल रहा है, which is on 12,250, so immediately दो जगा पे हमें highest and second highest open interest देखने को मिल रहा है, writing 7 lakh 11,000, 5 lakh 51,000, so writing 12,200 में भी आज के दिन में बहतरीन होई है, expected है Monday के दिन में market 12,200 के नीचे खुले शायद से, so एक बार यह देखने लाइक रहेगा उस दिन, अगर हम call side में बात करें, call side के अंदर में we have almost 20 lakh का highest open interest on 12,200, तो इसे तोड़ना मुश्किल भी दिख रहा है, यहां पे एक बार जहां 12,200 में बढ़ियां support मिल रहा है आपको, second highest open interest is on 12,000, third highest open interest आपको मिल रहा 14,27,000 का जोकी 12,100 पे, so ideally क्या समझ में आ रहा है यहां से, writing आपको बढ़ियां देखने को मिली है, हाँ, हमेशा की तरद 10,11,000 के आपकी quantity नहीं दिख रही है, चार्ट के उपर में weakness नहीं बोलूँगा, क्यों नहीं weakness बोलूँगा, reason being हमने support लिया है कल के candle के आपको हमने support लिया, support लिके हम उपर गया है, अब trading कैसे करनी चाहिए, 12,214 के नीचे जा रहा है, थोड़ा wait करना है, 12,200 तोड़ता है, especially यह level अगर तोड़के, आज की candle से कर नीचे जाता है, आप एक बार sell call ले सकते हैं, and अगर उपर opening होती है, 12,233 के उपर जाता है, so एक बार chances है कि 12,250 के आसवास में आके, Nifty को थोड़ा सा resistance phase करना पड़े, और उसके बाद ने फिर से Nifty नीचे जाने की कुशिश करे, long थोड़ा सा अवाइट करने का suggestion होगा फिलाल के दाइम पे, Nifty future देख लेते तो, Nifty future ने lower low का pattern बनाय हुआ है, इसने भी support लिया 12,226 के पास में, जो कि अल्री स्केंडल से support लेके एक दिन और जा चुका है, 1st January को जा चुका है, तो अज भी वहाँ से support लेके गया है उपर के पे, अगर मैं पूरा दिन के बारे में अगर highlight बोलें, एक बढ़िया चीज बोलें, तो वही है कि Nifty lowest level, लोवर लेवल से at least 30-40 points उपर गया है, उपर जाके बंद हुआ है, so this is what the highlight for Nifty. Let's talk about bank Nifty. Bank Nifty started definitely, जैसाब gap down opening हुई थी, और यह gap down opening नहीं बोलेंगे exactly इसे, लेकिन कल के मुकाबले में, कल 431 पे थे तो आज जो opening हुई है हमारी, that is 32,326, almost 100 points के नीचे का हमारी opening हुई है, नहीं समल पाए, सीधा नीचे गिरे हैं महां से, सीधा महां से हम नीचे गिरे हुए हैं और नीचे गिरते हुए, जितने भी support level है, सारे support level को हमने तोड़ा हुआ है दोस्तों. अब यहाँ पर important क्या था था देखना, कि हम 32,200 को तोड़ते हैं, तो 32,200 को हमने comfortably तोड़ा है, यहां पर थोड़ा हमने support लेने की कोशिश के लगवग, एक गंड़ा हमने उसके आसवास में बिताया, after that we broke that also, and properly हम नीचे हुआ हुए हैं. यह जो double line आपको मैंने यहां पर दिखाय हुआ है, हम उसके उपर भी जाने की कोशिश किये, पर जा नहीं पाएं, और दो बारी की कोशिश हुई है यहां पर. So देख सकते हैं, जो levels हमने already decide करके रखे तो उसी levels के आसवास में trading हुई है. Intraday के उपर में देख लेते हैं, किस तरह का candle बना, lower low candle बन रहा है, I normally say that I don't trust Thursday का candle, क्यों मैं दो रीजन देता हुआ आपको यह दिखे Thursday का candle और Friday का candle है, exactly opposite. यह दिखे Thursday का candle और Friday का candle है, exactly opposite. But that doesn't mean कि यह इसी तरह से बनने वाला था, कोई भी technical analysis आपको इस बारे में बात नहीं कर रहा था, कि आज के दिन में red candle बनेगी, चांसेज थे कि market gear था 32,200 तक जाता था, but because of news, हम 32,000 तोड़ा हमने, और 32,077 के आसवाफ से हमने closing दी हुई है, so एक resistance आपके सामने दिख रहा है यहाँ पर, close to 32,100, यह resistance और यह जब तक इस दो line के बीच में bank nifty रहेगा, मैं कोई trading नहीं करने वाला हूँ, 32,029 एं 32,000, so let it break 32,000 decisively, longs बना के चलने की फिलाल के टाइम में suggestion नहीं है, थोड़ा सा wait करना चाहिए, अगर longs बनेंगे, क्योंकि 32,000 से लेके 32,500 के range में हम काम कर रहे हैं, so अगर वही range हम फिर से follow करते हैं, तो आपको एक बाद 32,200 के उपर जाने के बाद में 32,500 के लेकाम करना चाहिए, the question is, कि मैंने 32,500 के call क्यो लिया था, दोस्तों, दो-तीन इवेंट पास्ट में हुए थे, जैसे एक Brexit का इवेंट था, important event था, जब इंडिया पाकिस्तान का 25th February के उपर पाकिस्तान ने जब इंडिया के ओपर अटैक किया था, या जब इंडिया ने एर स्ट्राइक किया था, यह सब जो event हुए थे उस दिन market काफी निशे गिरा था, लेकिन contract call बनाता हुए, market ने तो रिकावर भी किया था, आज I was expecting कि ऐसा ही सेम चीज होगा, बट हुआ यह कि कुछ देर बाद में एरान के तरफ से भी यह statement आया, कि जो भी हुआ है उसके लिए U.S. को काम यह जब उगतना पड़ेगा, और whatever reason, लाइकिन U.S. के ओपर भी शायदो attack कर सकते हैं, यह कुछी तरह का वह action ले सकते हैं, because of that, यह चीज तो समझ में है कि यह जो अफसीन चलने वाला है, यह long term जाएगा, and इसका effect market को पर में दिखेगा, so immediately 32,500 टोटता हुआ नहीं नजर आ रहा है, कोई positive बहुत ही बढ़िया नियुस रहे कि तभी 32,500, यह हम अपने budget के चलते तोड़ेंगे तो दूसरी बात है, but फिलाहल global संगे जो है कफी negative नजर आ रहे है, देख लेते हैं option chain bank NFT का क्या बोल रहा है, highest open interest आप देखें कहा आपको दिख रहा है, 7,55,000, so 32,500, again highest open interest पहले भी था अभी भी है, 3,74,000 का in fact इसमें आज इजाफा हुआ एडिशन हो गया है, second अगर हम बात करें, put side में highest open interest, बहुत बढ़ी हाँ बात है कि अभी 32,000 पही पढ़ा हुआ है, highest open interest, but second highest open interest जो है, वो 31,000 पह है, यह थोड़ा समझने वाली बात होगी, कि 31,000 पह भी आपको highest open interest नजर आ रहा है, थोड़ा से यह रिंज बढ़ता हुआ नजर आ रहा है नीचे की तरफ, उपर की तरफ ने नीचे की तरफ, एक थोड़े से जो chances लग रहे हैं कि शायद bank lift नीचे का रुख कर सकता है यहां से, अच्छी राइटिंग देखने को मिल रही है, 3,90,000 almost 4 lakh का है, 3,74,000 की राइटिंग, 3,57,000 की राइटिंग, तो अच्छी राइटिंग देखने को मिल रही है और यहां पे अच्छा आपको long build up put side में दिखाई दे रहा है, तो देरा चांसे की शायद से bank nifty नीचे की तरब चाहे, bank nifty future देख लेते हैं, bank nifty future lower low, इन्होंने भी यहांस पे भी आगर आप देखेंगे तो लेबल्स तोड़े हुए हैं, और यह लेबल्स अफिलाल के दायमें bank nifty के अंदर में, bank nifty future के लिए भी 32000 का बहुत ही एहम सपोर्ट है, यह अगर टूटा तो फिर आदने मार्केट के अंदर में 31500 के लेबल्स भी देखने को मिल सकते हैं, तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, अगर इस वीडियो में आपको कुछ पसंद आये तो वीडियो को जरूर लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ में शेयर करेंगा, अगर इस चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लिजिए, क्योंकि इस चैनल के मादम से हम आपको Bank, Nifty & Nifty के daily views बताते हैं, उसका daily analysis करते हैं, हम बात करते हैं next trading session के आने वाले labels के उपर में, और आप अगर वीडियो जेक रहे हैं तो आप वीडियो में देख सकते हैं कि labels को Bank, Nifty & Nifty किस तरह से respect करता है, और बात करते हैं हमारे intraday stock के बारे में, दोस्तों साथ में एक चीजा बताना चाहेंगे, जो इस week के लिए labels निकल के आते हैं, वो labels कल मैंने मेरे Instagram के जो channel उस पर share किया था, अगर आपने join नहीं किया तो आप join कर सकते हैं, उसके अंदर में Bank, Nifty ने अपना label आज ही complete कर लिया हुआ है, so now expecting Nifty also to move below 12,200, because the label somewhere close to 12,165 के आसवास में आता है, so thank you very much for watching this video, good night.